हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप अपने परिवार के साथ खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम भादो मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी के बारे में जानेंगे। भादो मास के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी आती है उसको पद्मा एकादशी या परिवर्तनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। शास्त्रों में ऐसा माना जाता है कि आज ही के दिन भगवान विष्णु निद्रासन में अपनी करवट बदलते हैं, इसलिए इसे Parivartini Ekadashi कहा जाता है। इस दिन भगवान विष्णु के वामन अवतार की पूजा की जाती है और कथाओं के अनुसार जो व्यक्ति इस एकादशी का व्रत करता है, भगवान विष्णु उससे अति प्रसन्न होते हैं और उसकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। आज हम जानेंगे भादो मास की Parivartini Ekadashi की सही तारीख, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि, व्रत के नियम और साथ में जानेंगे इस दिन किए जाने वाले कुछ अचूक उपाय के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक ख़ास बात, दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब कर दिया है उनका दिल से आभार, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। इसी तरह इस चैनल को अपना प्यार देते रहिएगा और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए, क्योंकि दोस्तों आधी अधूरी जानकारी से पूरा लाभ नहीं मिलता है, इसलिए हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, एकादशी को लेकर अब की बार भी ये कन्फ्यूज़न बना हुआ है कि एकादशी 28 अगस्त को है या 29 अगस्त को है। तो मैं आपको बता दूं कि Parivartini Ekadashi का व्रत 29 अगस्त शनिवार को रखा जाएगा। भादो मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को परिवर्तनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी की आरती पूजा की जाती है और भगवान विष्णु जी अपनी शयन मुद्रा में करवट बदलते हैं। करवट बदलने से उनके स्थान में परिवर्तन हो जाता है, इसीलिए इसे Parivartini Ekadashi के नाम से जाना जाता है। Parivartini Ekadashi का व्रत करने से व्यक्ति को वाजपेयी यज्ञ के समान फल की प्राप्ति होती है। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी के वामन रूप की पूजा होती है। पद्म पुराण में स्वयं भगवान श्री कृष्ण जी ने कहा है कि Parivartini Ekadashi के दिन भगवान विष्णु के वामन रूप की पूजा करनी चाहिए, क्योंकि भगवान इन चार महीनों में वामन रूप में पाताल में निवास करते हैं। अब जानते हैं परिवर्तनी एकादशी का शुभ मुहूर्त। साल 2020 में परिवर्तनी एकादशी का व्रत 29 अगस्त शनिवार के दिन रखा जाएगा। और वैसे तो एकादशी 28 अगस्त सुबह आठ बज के अड़तीस मिनट पर शुरू हो जाएगी और 29 अगस्त आठ बज के सत्रह मिनट पर एकादशी तिथि समाप्त होगी। एकादशी व्रत के पारण का समय होगा 30 अगस्त सुबह के पाँच बज के अट्ठावन मिनट से सुबह के आठ बज के इक्कीस मिनट तक। पारण तिथि के दिन द्वादशी समाप्त होने का जो समय है वो 30 अगस्त सुबह के आठ बज के इक्कीस मिनट। अब जानते हैं Parivartini Ekadashi की पूजा विधि। दोस्तों, एकादशी तिथि के दिन प्रातःकाल स्नान के बाद व्रत का संकल्प लेकर सूर्य देवता को जल का अर्घ्य दें। यदि संभव हो तो आज के दिन पीले वस्त्र धारण करें और भगवान विष्णु जी और गणेश जी की विधि पूर्वक पूजा करें। पूजा में श्री हरि विष्णु जी को पीले फूल, पीले फल, पंचामृत, तुलसी दल अर्पित करें, क्योंकि ये गणेश महोत्सव का समय है। इसलिए आज के दिन श्री गणेश जी और श्री हरि दोनों का ही पूजन करना शुभ होता है। पूजा में गणेश जी को उनके प्रिय मोदक और दुर्वा अर्पित जरूर करें। और इसके बाद आप पहले श्री गणेश जी की पूजा करें, फिर भगवान विष्णु जी के उनके मंत्रों का जाप करते हुए पूजा करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। और इसके बाद व्रत की कथा पढ़ें या सुनें। Parivartini Ekadashi की जो व्रत कथा है वो मैं अगली वीडियो में बनाऊंगी, आप ज़रूर देखिएगा। और कथा सुनने के बाद विधि विधान से, मतलब विधि पूर्वक पूजा करने के बाद किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को ये मतलब दान पुण्य भी ज़रूर करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर आप व्रत की कथा भी सुनते हैं और व्रत पूरी विधि पूर्वक करते हैं और किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को उसकी ज़रूरत की चीज़ें दान करते हैं तो भगवान बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होते हैं और हमारी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। अब जानते हैं परिवर्तनी एकादशी के नियम।
दोस्तों, एकादशी के व्रत में पूजा सुबह और शाम दोनों समय करने का नियम है। खास बात का ध्यान ये है, मतलब खास बात का ध्यान रखें कि दोनों समय की पूजा में साफ सुथरे कपड़े पहनकर ही पूजा करनी चाहिए। और एकादशी व्रत के दिन फलाहार करके व्रत की कथा जरूर सुनें। एकादशी के व्रत में कांसे के बर्तन में भोजन नहीं करना चाहिए। एकादशी व्रत का नियम तीन दिन जैसे दशमी, एकादशी और द्वादशी को होता है। हो सके तो तीनों दिन चावल से परहेज करें। और एकादशी के व्रत में लहसुन, प्याज, मसूर की दाल का सेवन भूल के भी नहीं करना चाहिए। चाहे आप व्रत रखते हैं या नहीं भी रखते हैं तो भी आपको कुछ बातों का खास ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि एकादशी के दिन चावल का सेवन नहीं करना चाहिए, एकादशी के दिन प्याज और लहसुन और मसूर की दाल का सेवन नहीं करना चाहिए और एकादशी के दिन तुलसी में जल भी अर्पित नहीं करना चाहिए, तुलसी दल नहीं तोड़ने चाहिए। हाँ, पूजा जरूर करनी चाहिए, तुलसी के पास दिया लगाएं और पूजा जरूर करें। अब जानते हैं परिवर्तनी एकादशी व्रत के कुछ खास उपाय। दोस्तों, परिवर्तनी एकादशी के दिन अगर आप विष्णु भगवान को केसर मिले दूध से अभिषेक करते हैं तो इससे घर में पैसों की कमी कभी नहीं रहती है, घर में धन का आगमन होता है। इसके अलावा परिवर्तनी एकादशी के दिन सुबह और शाम के समय पीपल के वृक्ष को जल का अर्घ्य देने से सफलता और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, क्योंकि दोस्तों पीपल के वृक्ष में भगवान विष्णु जी का वास माना गया है। इसके अलावा भगवान विष्णु जी को तुलसी बहुत प्रिय है, इसलिए आज के दिन शाम के समय उनके समक्ष, उनकी तुलसी के पास मतलब घी का दीपक जरूर जलाएं। इससे भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और भगवान विष्णु की कृपा हमेशा बनी रहती है। भगवान विष्णु के साथ साथ लक्ष्मी माता की कृपा भी हम पर बनी रहती है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक लाइक कीजिएगा। लाइक करने में देखो कंजूसी नहीं करें, लाइक करने में कोई पैसे खर्च नहीं होते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और आगे बढ़ाकर ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं ताकि किसी और का भी इससे भला हो सके।
और अगर आपका कोई प्रश्न है या कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखें। जय श्री हरि, हर हर महादेव।